नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। इस वक्त हम गोरखपुर सदर विधानसभा क्षेत्र में हैं, जहां से मुख्यमंत्री YogiAdityanath चुनाव लड़ रहे हैं। मेरे साथ बीजेपी सांसद श्री kamlesh paswan जी हैं और बीजेपी के क्षेत्रीय अध्यक्ष डॉक्टर धर्मेंद्र जी हैं। दोनों से ही बात करेंगे चुनाव पर। पासवान जी, इस बार क्या लग रहा है आपको माहौल, आपके संसदीय क्षेत्र की विधानसभा जो है bansgaon की, और गोरखपुर में भी आप प्रचार कर रहे हैं?
देखिए, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस बार पुनः योगी जी के नेतृत्व में हम सरकार बनाने जा रहे हैं।
जी।
पिछले पाँच वर्षों में योगी जी के नेतृत्व में जो जो गांव गरीब लोगों का काम हुआ है, उसके आधार पर मैं ये कह सकता हूँ कि हम सरकार बनाएंगे।
जी। जी।
और जहाँ तक गोरखपुर के नौ सीटों की बात आप करेंगे, पिछले बार भी हम लोग आठ सीट जीते थे, इस बार भी इस बार हम उम्मीद करते हैं कि इस बार हम लोग नौ सीट जीतेंगे।
जी। जी। जी।
और योगी जी ने जो काम किया है पूरे पूर्वांचल में और ख़ासकर गोरखपुर का जो विकास हुआ है, आज़ादी के बाद इतना विकास कभी नहीं हुआ है।
जी। जी।
यहाँ पे एम्स बना, यहाँ पे फर्टिलाइजर आया, यहाँ पर कई कई बाईपास निकले, यहाँ पर इथेनॉल प्लांट का एक हज़ार करोड़ की लागत से इथेनॉल प्लांट लगा, करीब 500 करोड़ से ऊपर से लागत से हमारे रुद्रपुर में फैक्ट शुगर फैक्ट्री बैठी।
जी। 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 जी।
तो मैं ये कह सकता हूँ विकास के नाम पर इस बार हम लोग को पूरे पूर्वांचल से वोट मिलने जा रहा है और योगी जी के नेतृत्व में हम पुनः सरकार बनाने जा रहे हैं।
जी। और पूर्वांचल की छवि की बात करें तो चाहे वो मुंबई या फिल्मों में हो, चाहे दिल्ली में हो, एक माफिया कॉरिडोर की रहती थी, अभी क्या स्थिति है?
देखिए, अब योगी जी के विकास की कॉरिडोर बन गई है पूरा पूर्वांचल।
जी। जी।
लोग अब विकास की बात करते हैं, लोग गोरखपुर में काम की बात करते हैं, लोग देवरिया में उद्योग तलाशने की बात करते हैं, लोग बनारस में उद्योग लगा रहे हैं।
जी। जी।
तो मैं ये कह रहा हूँ कि पूरा पूर्वांचल जो अपना है, अब ये सब चीज़ें बहुत पुरानी हो गई।
जी। जी।
योगी जी ने उसको पाँच साल में जो वर्षों में बदलना चाहिए था, उन्होंने पाँच वर्ष में उन्होंने अपने किए हुए कार्यों से बदल दिया है।
जी। जी, आपने कहा कि हम इस बार पूर्ण बहुमत की सरकार फिर से बनाने जा रहे हैं, लेकिन अखिलेश यादव दावा कर रहे हैं कि पहले दो चरणों में ही उनका सीटों का शतक लग चुका है।
अरे अब किस आधार पर वो कह रहे हैं, कौन से गणित उन्होंने लगाया है और कौन सा गणित उनको पढ़ाया गया मुझे नहीं पता, लेकिन जब वो दस तारीख को जब जानेंगे कि योगी जी दोबारा मुख्यमंत्री बन रहे हैं और हम जो है तीन सौ सीटें पा रहे हैं, तो वो सब उनकी धराशायी हो जाएगा।
जी। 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 जी, आपने कहा कि योगी जी ने इतने सब काम किए, लेकिन योगी जी पर ही वो सबसे ज़्यादा सवाल खड़े करते हैं, कहते हैं बाबा को कुछ आता नहीं, बाबा को टैबलेट चलाना नहीं आता, इसलिए वो बांटते नहीं हैं, बाबा को कोई जानकारी नहीं है और बाबा को वापस बीजेपी ने गोरखपुर भेज दिया है।
देखिए, मैं उनके बारे में कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ अखिलेश जी के बारे में, और योगी जी के बारे में जो वो टिप्पणी कर रहे हैं, पहले वो खुद आईने में अपने आप को देख लें, वो क्या जानते हैं क्या नहीं जानते हैं।
जी। जी। जी।
और योगी जी ने पूरे पाँच साल में पूरे देश को, देश ही नहीं पूरे दुनिया को बताने का काम किया है कि सरकार को कैसे चलाया जाता है, कानून व्यवस्था कैसे संभाला जाता है, विकास कैसे जाता है, उद्योग को कैसे उत्तर प्रदेश में लाया जाता है।
जी।
अगर सीखना है तो कुछ कार्य आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री परम पूज्य योगी जी से सीख लें।
जी। और अगर हम देखें उत्तर प्रदेश की राजनीति में आप बरसों से लगातार चुनाव जीतते रहे हैं, इस बार तो बाहर की भी बहुत सारी पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी आपसे ज़्यादा बढ़ चढ़कर वादे कर रही है कि हम ये भी फ्री में देंगे, वो भी फ्री में देंगे। चंद्रशेखर आ गए हैं, यहाँ पर जातिवाद की जो गोलबंदी करने का प्रयास चल रहा है, कैसे देखते हैं? बहुत सारी नए दल भी हैं इस बार।
देखिए, आप पार्टी समाज के लिए कैंसर है।
जी।
ये जो फ्री का मैं ये दे दूंगा, फ्री का मैं वो दे दूंगा, मैं मैं ये सिर्फ कह सकता हूँ कि वो लॉलीपॉप देने का काम करते हैं।
जी। जी।
ठीक है, मैं हम लोग राजनीतिक जीवन में हैं, आप पत्रकार हैं, आप भी समझ सकते हैं ये सब चीज़ें कहाँ तक फ्री तक काम चलेगा।
जी। जी।
जो हमारी सरकार ने हम हम लोग भी कह रहे हैं जो संभव हो पाएगा और हम लोग कर भी रहे हैं।
जी। जी।
और आप कहीं भी उत्तर प्रदेश में कहीं नहीं है, वो एक दो सीट भी पाने की स्थिति में नहीं है, तो वो लड़ाई में नहीं है, इसलिए अनर्गल इस तरह के योजनाओं को जनता के बारे में बताने का काम कर रहे हैं।
जी। जी। और हालांकि बजट में कृषि और किसानों के लिए बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं। प्रधानमंत्री जी ने कल एक वेबिनार में समझाया भी कि इस बार के बजट में किसानों के लिए क्या है। इस क्षेत्र में अगर हम नाराजगी की बात करें किसानों की, तो क्या है जो कृषि कानून थे उसको लेकर या सरकार की नीतियों से?
देखिए, सरकार की नीतियाँ सिर्फ कृषि के ऊपर, किसान की आय दुगनी हो, किसान कैसे स्वावलंबी बने, कैसे मजबूत बने, उस पर ये बिल आया था।
जी।
कुछ भ्रांतियाँ हो गई थी किसानों को, जैसे हमारा ये कृषि कानून वापस लेना पड़ा।
जी। जी।
और जहाँ तक पूर्वांचल की बात है, हमारे यहाँ किसान बिल्कुल नाराज़ नहीं थे और मुझे लगता नहीं है कि ये हमारे इस चुनाव में कोई मुद्दा बना है।
जी। जी। किसान सम्मान निधि जो दी जा रही कल उसको चार साल हो गए, तो लगता है कि वो किसान उससे खुश हैं?
बिल्कुल खुश है। आप जाइए ना, आप गांव में जाइए, पूछिए आप किसको नहीं मिला,
जी। जी।
छः छः हज़ार रुपये किसको नहीं मिला, तो उसे वो बहुत खुश है।
आधारित सीटों की संख्या तो पार्टी के नेता बता रहे हैं, लेकिन संगठन के लोग बता सकते हैं कि कितने मार्जिन से इस बार सीटें निकल रही हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और हम सत्ता में आ, आने के बाद तुरंत हमारे कार्यकर्ता एक पल भी विश्राम नहीं लेते हैं।
जी। जी। जी।
पार्टी का संगठन का स्ट्रक्चर खड़ा करना हो या देश के सामने कोई ऐसा संकट आया हो, जैसे कोविड की महामारी आई, तो सड़क पर उतर करके सेवा ही संगठन के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपनी जान को जोखिम में डाल करके जिस प्रकार से सेवा के काम किए और भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार, चाहे केंद्र में हमारी मोदी जी की सरकार हो या उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतृत्व में सरकार हो, भारतीय जनता पार्टी ने जो अपना संकल्प पत्र जाहिर किया, जो कहा उसको पूरा किया।
जी। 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 जी।
मोदी जी ने 2014 में कहा था कि जो अंत्योदय की परिकल्पना है, जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने समाज के आखिरी पायदान पर खड़े हुए व्यक्ति के बारे में सोचा था, जिसको 70 वर्षों से देश पूरा नहीं कर पाया, उन सब कामों को, चाहे वो जनधन अकाउंट के माध्यम से 40 करोड़ से अधिक खाते खुलवाने का मामला हो, चाहे डॉक्टर लोहिया जी ने जो सपना देखा था कि इस देश में खुले में शौच से मुक्ति दिलाने का, उस काम को समाजवादियों ने, कांग्रेसियों ने या बहन जी ने पूरा नहीं किया।
जी। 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 जी।
ग्यारह करोड़ से अधिक शौचालय बना करके मोदी जी ने पूरा किया।
जी।
हर गांव में छोटे छोटे गरीब कल्याणकारी योजनाओं को।
जी।
और दूसरी बात, जब 2019 में मोदी जी आए तो उन्होंने कहा कि मेरी सरकार जन आकांक्षाओं को पूरा करने का काम करेगी।
जी। जी।
और सच में साढ़े पाँच वर्षों से जो मुद्दा प्रभु श्री राम के मंदिर का, भव्य मंदिर का था, वो मुद्दा भी सॉल्व हुआ, चाहे वो ट्रिपल तलाक का तलाक का मुद्दा हो या उन्नीस सौ तिरपन में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने इस देश की एकता और अखंडता के लिए जो बलिदान दिया था, एक देश में दो विधान, दो निशान, दो प्रधान, दो प्रधान, और भारतीय जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी की चार चार पीढ़ियां ये नारा लगाती थी कि जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है।
जी। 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 जी।
उस संकल्प को भी धारा 370 समाप्त करके उन्होंने पूरा किया।
जी।
तो मैं कह सकता हूं पाँच वर्षों में 2017 में YogiAdityanath जी की जब सरकार आई, उत्तर प्रदेश में एक चैलेंज था कानून व्यवस्था का।
जी। जी।
पूरे उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार से उन्होंने कानून का राज स्थापित किया, विकास के माध्यम से एक नया मॉडल, नए भारत का नया उत्तर प्रदेश बनाने का जो संकल्प था उसको पूरा किया।
जी। जी। जी।
केंद्र में मोदी जी की जो योजनाएं थी उसको जमीन पर उतारने का काम योगी जी की सरकार में हुआ।
जी। जी।
मैं कह सकता हूं, अगर उदाहरण देना हो तो 2012 से 2017 तक अखिलेश यादव की सरकार थी, समाजवादी पार्टी की सरकार थी।
जी। जी।
2014 में जब मोदी जी की सरकार आई तो उन्होंने गरीबों को आवास मिले, जिनके पास छप्पर है, खपरेल है, उनको आवास मिले, ऐसा उन्होंने योजना चलाई थी।
जी। जी। जी।
लेकिन उसको अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में लागू नहीं किया।
जी।
गरीबों के साथ कितना मजाक किया उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार ने।
जी।
2014 से लेकर 2017 तक मात्र 18,000 आवास उन्होंने सैंक्शन किए थे।
जी।
मोदी जी के उस कल्पना को जब 2017 में भारतीय जनता पार्टी की योगी जी के नेतृत्व में सरकार बनी तो उत्तर प्रदेश के अंदर साढ़े तैंतालीस लाख आवास बना करके गरीबों को उस संकल्पना को जमीन पर उतारने का काम, इतनी जितनी भी गरीब कल्याणकारी योजनाएं हैं उन सबको जमीन पर उतारने का काम, विकास का एक नया मॉडल खड़ा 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 करने का काम।
जी। जी।
और इसलिए मैं कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है केवल ए, कुछ मुद्दों के आधार पर नहीं, हम एक नए भारत का नया उत्तर प्रदेश के संकल्प के साथ हैं और विकास, राष्ट्रवाद, सुरक्षा, इन सब मुद्दों को लेकर के हम मैदान में हैं।
जी। जी। जी।
और इसलिए मैं कह सकता हूं कि जो गोरखपुर में हम सब चुनाव मैदान में हैं, मुख्यमंत्री योगी जी का चुनाव वो पर्चा दाखिल करके गए हैं, यहाँ के आम जनता चुनाव लड़ रही है, आम जनता निकल करके चुनाव लड़ रही है।
जी। जी। जी।
और मैं गोरखपुर क्षेत्र का अध्यक्ष होने के नाते बासठ विधानसभा सीटें हमारे क्षेत्र में हैं।
जी।
मैं कह सकता हूं कि 2017 के चुनाव में जब हमारे पास तीन सौ सत्रह, तीन सौ पच्चीस सीटें उत्तर प्रदेश में हम जीते थे और गोरखपुर क्षेत्र में हम सहयोगी दलों के साथ मिलकर छियालीस सीटें हमने जीती थी, तो मैं कह सकता हूं कि उस समय तीन वर्षों के मोदी जी का कार्य के कार्यकाल के आधार पर हम जीते थे।
जी। जी। जी।
आज हम 2022 में खड़े हैं तो जहां मोदी जी के सात स्वर्णिम कार्यकाल है, उनके उपलब्धियां हैं और योगी जी के पाँच वर्ष के ऐतिहासिक कार्यकाल हैं, जिसमें हमने कानून व्यवस्था का कानून का राज स्थापित किया है, विकास का एक नया मॉडल खड़ा किया है।
जी।
इन दोनों के आधार पर मैं कह सकता हूं कि 2017 से बड़ी जीत 2022 में भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाली है।
मिलने वाली है। और आपने क्योंकि कहा कि बड़ी जीत मिलने वाली है, वैसे तो क्या है कि कोई भी अपनी जो व्यू रचना है वो जगजाहिर नहीं करता है, लेकिन हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि योगी जी की जीत के लिए बीजेपी ने क्या रणनीति बनाई है, कैसे संगठन काम कर रहा है, जरा इसके बारे में थोड़ा सा जितना आप बता सकते हैं।
देखिए, हमारे हमारे संगठन का एक स्ट्रक्चर है। भारतीय जनता पार्टी अगर इस मुकाम पर ऊपर आगे बढ़ रही है तो उसके पीछे के दो तीन हमारे विशेष कारण हैं। हमारी एक काम करने की कार्यपद्धति है हम, और दूसरा हमारी एक आइडियोलॉजी है, हम विचारधारा के आधार पर काम करते हैं, हम व्यक्ति के आधार आधार पर काम नहीं करते। तीसरा हमारे संगठन का एक स्ट्रक्चर है जो बूथ से लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक है। हमारे हर बूथ पर इक्कीस की हमारी टीम है। हर बूथ पर हमें हमारे हज़ार बारह सौ वोटरों में जो बीस इक्कीस की टोली है उस उसके बीच में हमने पन्ना प्रमुख बनाए हैं। हर साठ वोटर पर एक पन्ना प्रमुख हमारा काम कर रहा है। हमारे शक्ति केंद्र हैं, एक शक्ति केंद्र पर हमारे शक्ति केंद्र के संयोजक और प्रभारी हैं, पाँच सात हमारे बूथ हैं, हमारा मंडल है। अब गोरखपुर क्षेत्र में अगर हम बारह जिलों की बात करें तो दो सौ छियासी हमारे मंडल हैं। हमारे मंडल की पूरी इकाई, हमारे मोर्चा, प्रकोष्ठ, प्रकल्प, विभाग, ये पूरा संगठन का स्ट्रक्चर है। और इसलिए हम लोगों ने जो रणनीति बनाई है, हम लोग मिनिमम चार बार पाँच बार हर घर में संपर्क करना, हर घर में वोटर पर्ची पहुंचाना और फिर उसी रणनीति के तहत हर पन्ना प्रमुख के माध्यम से नीचे तक एक एक व्यक्ति से संपर्क करके मोदी जी, योगी जी, कमल का फूल और भारतीय जनता पार्टी को एक एक व्यक्ति तक हम लोगों ने पहुंचाया है। और इसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि जो वोट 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 परसेंटेज भी बढ़ाने का काम हम यहाँ करेंगे। और इसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि अपने कार्यकर्ताओं के और आम जनता में जाने के बाद जो मोदी जी और योगी जी के प्रति लोगों की श्रद्धा है, इसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ऐतिहासिक विजय के साथ जाएगी।
जी, तो देखा आपने कि डॉक्टर धर्मेंद्र ने बताया कि बीजेपी इस बार ऐतिहासिक जीत दर्ज करेगी। जो bansgaon से सांसद हैं kamlesh paswan जी, उन्होंने जो मोदी और योगी सरकार की उपलब्धियां गिनाई, देखना होगा कि इन उपलब्धियों को कितना समर्थन मिलता है। 10 मार्च को जब परिणाम आएंगे वो सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहें आप Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।